आईए जानते हैं exercise के पाँच नियम जो आपको पता होने चाहिए दोस्तों exercise करना health के लिए अच्छा है लेकिन इसके नियमों को अंदेखा करना उतना ही बुरा हो सकता है इससे बचने के लिए इन 5 बातों को जरूर जान लीजिए जो exercise के बारे में आपको पता होनी चाहिए सबसे पहली बात warm up exercise शुरू करने से पहले warm up करना अनिवार है ताकि आपका शरीर exercise के लिए पूरी तरह से तयार हो सके अगर आप इसे अंदेखा करते हैं तो ये आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है दूसरी जरूरी बात form दोस्तों आप exercise के जिस form याने की प्रकार को कर रहे हैं उसे नियम के अनुसार ही करें जैसे की बताया गया है अपने हिसाब से किसी तरह का फेर बदल बिल्कुल ना करें अनेथा आपके शरीर को ये भारी बढ़ सकता है और फायदा होने की जगे इसका नुकसान हो सकता है नियम नंबर 3 शुरूराती लोगों के लिए दोस्तों एक्सरसाइस करने के शुरुआती दिनों में ज़ादा ट्रेनर के अनुसार ही एक्सरसाइस करें इससे आपको व्यायाम और उससे होने वाले फायदे शरीर तक पहुँच पाएंगे तथा शरीर को किसी भी तरह की तकलीव से आप बचा पाएंगे इसलिए ट्रेन की मदद से शुरुवाती दिनों में अपनी एक्सरसाइज को जरूर करें चौथा नियम डाइट दोस्तों एक्सरसाइज के साथ डाइट का भी विशेश ध्यान रखें जैसा कि हम सब जानते हैं कि यह 80-20 का रेशिय होता है यानि कि 80% आपकी डाइट और 20% आपकी आपके शरीर को फायदा करेगी वहीं अगर आप डाइट पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं और सिर्फ एक्सरसाइज के भरोसे आप अपने आपको फिट रखना चाहते हैं तो यह आपकी गलत फैमी है क्योंकि लॉंग टर्म में आपकी डाइट ही आपके शरीर को फिट रखती है पांचवानियन उम्र एक्सरसाइज करना है तो किसी भी उम्र में यह किया जा सकता है लेकिन एक्सरसाइज का चुनाव अपनी उम्र के अनुसार करें और शुरू करने से पहले एक्सपर्ट से सलाह जरूर लें अगर आपको सेहत संबंधित समस्याएं हैं तो वि वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख कर आप हमसे पोच सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हेल्थ एन्फिटनेस मंत्रा में और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए